नमस्कार, आज आयरन और प्रोटीन से भरपूर लड्डू बनाएँगे या मूंग दाल से बनाएँगे। इसके लिए एक कप मूंग दाल ले लेंगे। इसको अच्छा पानी से धोकर सुखा लेंगे। पानी से इसको इसलिए धोएँगे ताकि इसमें जो डस्ट होते हैं वो सारे निकल जाएँ। फिर इसको एक कपड़े के ऊपर रखकर पानी सारा निकाल लेंगे और एक कपड़े से इसको पोंछ कर सुखा भी लेंगे। थोड़ा पंखे के नीचे रख देंगे ताकि यह थोड़ा सूख जाए। मूंग दाल को थोड़ा सुखाना है, ज़्यादा बहुत अच्छा सुखाने का ज़रूरत नहीं है। थोड़ा साफ टावल से इसे हल्का पोंछ देंगे। अब एक कढ़ाई गरम करेंगे। कढ़ाई जब गरम हो जाएगा तब हम इसमें मूंग दाल जो थोड़ा सुखा कर रखे हैं उसे डालकर इसे भूनेंगे। स्लो फ्लेम पर भूनेंगे। आप मीडियम भी थोड़ा कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा तेज़ पर नहीं भूनना है। स्लो फ्लेम पर यह अच्छा भूनकर रेडी होता है और इसे हमें भूनने में टाइम लगेगा ज़्यादा। स्लो फ्लेम पर ही मूंग दाल को अच्छा रोस्ट करना है ताकि यह अंदर तक अच्छा पक जाए। मूंग दाल जब हल्का कलर चेंज करने लगेगा, अच्छा ये ड्राई हो चुका है और बहुत ही अच्छा इसका गोल्डन ब्राउन कलर आया है। अब चूल्हे को बंद कर देंगे। मूंग दाल को भूनने में करीब करीब हमें पंद्रह मिनट लगे हैं। इसको स्लो फ्लेम पर हमने अच्छा भुना है, अच्छा ड्राई रोस्ट किया है। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ठंडा हो जाएगा तब इसे हम पीसेंगे। तब तक थोड़ा ड्राई फ्रूट्स की तैयारी कर लेते हैं। इस लड्डू में हम ड्राई फ्रूट्स भी डालेंगे। काजू, बादाम, आप पिस्ता भी डाल सकते हैं, किशमिश भी डाल सकते हैं। तो जो भी डालना है आप उसको कट कर लें। और इसमें हम नारियल भी डालेंगे, नारियल का बुरादा डालेंगे। अब ये मूंग दाल हमारा ठंडा हो गया है, अब इसे पीस लेंगे। तो पीसने के लिए हमें इसमें पानी नहीं डालना है, सूखा ही पीसना है। इस तरह से पीस कर रेडी हो गया है। इसे देखेंगे तो यह दरदरा है, अभी थोड़ा और पीस लेंगे। अब यह थोड़ा अच्छा पीस के थोड़ा पाउडर के फॉर्म में आ गया है। मूंग दाल अच्छा पीस कर रेडी हो गया है। अब कढ़ाई को फिर से गरम करेंगे। इसमें एक चम्मच घी डालेंगे। यह लड्डू बहुत ही कम घी में बनता है और बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होता है। इसमें मैंने एक चम्मच बस घी डाला है और ज़रूरत के हिसाब से बाद में डालेंगे। अब इसमें जो पीसा हुआ मूंग दाल था उसे डालकर हम इसे भूनेंगे। फ्लेम को स्लो या मीडियम रखेंगे। अब इसमें लग रहा है कि थोड़ा और घी चाहिए तो एक चम्मच के करीब घी मैंने डाल दिया है। इस लड्डू को मैं बिना मलाई, बिना मावा के बना रही हूँ। इसमें जो दो चम्मच घी है बस वही डाला है मैंने, उसी में यह लड्डू बहुत ही अच्छा बनकर रेडी होगा।
यह थोड़ा जब भुना जाएगा तब हम इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट्स को डाल देंगे ताकि वह भी थोड़ा भुना जाए। अब इसे डालकर मैंने दो मिनट भून लिया है। अब इसमें नारियल का बुरादा दो तीन चम्मच डाल देंगे। इसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है लड्डू में। इसमें आप पंपकिन और मेलन के सीड्स भी भूनकर डाल सकते हैं। अब इसको थोड़ा भून लेंगे दो मिनट। ये जो मूंग दाल है, ड्राई फ्रूट्स के साथ बहुत ही अच्छा भूनकर रेडी हो गया है। बहुत ही अच्छा खुशबू आ रहा है। मूंग दाल अच्छा भून चुका है। अब इस टाइम पर हम मूंग दाल को उतार लेंगे चूल्हे से। इसे थोड़ा ठंडा करेंगे ताकि हम लड्डू बना सके। अभी इसमें मैंने चीनी, गुड़ कुछ भी नहीं डाला है। इस लड्डू को मैं गुड़ में बनाने वाली हूँ। बहुत ही हेल्दी लड्डू बनकर रेडी होगा। इसके लिए मैं हाफ़ कप के करीब गुड़ ले रही हूँ। इसमें हाफ़ कप पानी डाल दे रही हूँ। अब इसे गर्म करेंगे। गुड़ को हमें ज़्यादा खौलाना नहीं है, ज़्यादा उबालना नहीं है, बस गुड़ को पिघला लेना है। जब गुड़ पिघल जाएगा तभी हम इसका लड्डू बनाएँगे। ज़्यादा देर अगर पकाएँगे तो यह हार्ड हो जाएगा लड्डू हमारा। अब पिघले हुए गुड़ में जो मूंग दाल हमने भून के रखा है उसको डाल देंगे। उसमें ड्राई फ्रूट्स भी है, सारे कुछ है। अब इसको थोड़ा मिला लेंगे, बहुत ही अच्छा मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें नारियल का बुरादा दो चम्मच और डाल देंगे ताकि इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। आप चाहें तो आप इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं ताकि इसका कलर और भी अच्छा हो जाए। लेकिन मैं वो सब नहीं डाल रही हूँ। यह बहुत ही अच्छा से मिक्सचर बनकर रेडी हो गया है। अब जब ये थोड़ा ठंडा होगा तो लड्डू बनाएँगे। यह थोड़ा ठंडा हो चुका है। बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होने देंगे, नहीं तो बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो लड्डू बंधेगा नहीं। तो हल्का गर्म रहेगा तभी हम लड्डू बनाना शुरू कर देंगे। इस तरह से जितने भी साइज़ का आप चाहें, छोटा बड़ा किसी भी साइज़ का आप लड्डू बना सकते हैं। इस तरह से अगर बनाते टाइम ज़्यादा ठंडा हो जाता है तो ये बनता नहीं है, तो इसको चूल्हे पर थोड़ा गर्म करके आप बना सकते हैं। इस तरह से लड्डू बनकर रेडी हो गया है। छोटे साइज़ में करीब करीब 20-25 लड्डू बनकर तैयार हो गया है। यह लड्डू आप त्यौहार में बना सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी लड्डू बना है और इसको बनाना भी बहुत आसान है और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में यह लड्डू। इससे आप पूजा त्यौहार में बना सकते हैं, होली दिवाली किसी में भी बना सकते हैं। पौष्टिक लड्डू बना है।